सबरं, सबरं पित्रों समय और स्वास्त हमारे दो अनमोल संपत्ती हैं जैसे व्यर्थ विचार, बुरे विचार हमारे समय को नस्ट करते हैं वैसे ही बुरा खान पान हमारे स्वास्त को नस्ट करता है हमें बिमारी की ओर धकेल देता है इसलिए ये बहुत जरूरी है कि हम अपने खान पान का भी ध्यान रखें ताकि हमारा स्वास्त बहुत अच्छा रहे और इस शरीर के माध्यम से हम अपने जीवन के धे की ओर बहुत अच्छी तरह आगे बर सकें और यही कारण है कि हम रोज आपके लिए लेकर आते हैं आपकी सेहत आपके हाथ आए सुनते हैं आज डॉक्टर गुपता जैसे कि वो हमें इस सेग्मेंट में क्या बताने जा रहे हैं ओम शान्ती, गूड मॉर्निंग फ्रेंट्स कहते हैं जैसा अन वैसा मन पोचन के छे मुख्य अंग है पहला है कार्वोहईडरेट्स जो कि लगए 50-60% कैलरीज वासे आती है और हमें इनर्जी देन परदान करता है दूसरी जो कंपोनेंट है वो प्रोटीन है लगवए एक ग्राम परकेजी बॉड़ी वेट के साब से हम खाते है और हमारी बॉड़ी के रिपेर करता है वो हमें परफलित रखते है और तीसरा कंपोनेंट है फैट्स वसा और वसा से हमारे ज्यादा तर हार्मोंस जो हमारी सेल्स होते हैं उनकी वॉल्स उससे ही बनती है चौथा कंपोनेंट विटामिन्स A, B, C, D, E, K काफी सारे ऐसे विटामिन्स हैं जो कि हमें बिमारी से रक्षा करते हैं पांचवा कंपोनेंट है वो मिनरल्स है और हमारी जन्दर जो सोडियम, पोटिशियम, कैल्शियम, मैंगनीशियम जो होता है उससे हमारी सारी मसल्स का कॉंट्रेक्शन, सारी एक्टिबिटीज एलेक्ट्रिक फ्लो, सेल्स में वो सारा इसी के त्वरा मेंटेनेस होते हैं और चटा कंपोनेंट पानी है हमारा 65-70 परसंट जो हमारा शरी पानी से बना हुआ है ये छेके-छे कंपोनेट भोजन में जरूरी है और याद रखें दोस्तों, भोजन के साथ हमारी मन की अवस्ता अगर आम सात्विक मन की अवस्ता हो अगर आप भोजन परमात्मा की याद में बनाए और परमात्मा की याद में खाएं तो आपको बहुत ही फाइदा भोजन से काली ना अनेरजी, रिपेर और मेंटेनस होगी बलकि आपको शांती, प्यार, खुशी भी आपके जीवन में भरपूर हो जाएगी दोस्तों हमारे आहर में अक्सर सारे पोशक दत्व नहीं होते हैं जिनको पूरा करनी के लिए हम मल्टी विटाइमेंस सप्लिमेंट लेते हैं आईए जानते हैं इसके फाइदे पहला है उर्जा का बढ़ना मल्टी विटाइमेंस लेने और स्वस्त दिनचरिया अपनाने से हम उर्जावान और फिट रहते हैं दूसरा है मूड को सुधाना परियाप्त मातरा में विटाइमेंस और मिंडल्स लेने से हमारे दिमाग का कारिया बहतर होता है जिसका सीधा असर हमारे मूर पर पढ़ता है तीसरा है यादाश का बढ़ना विटामिन B परियाप्त मातरा में मिलने से हमारी कम अप्थी की यादाश यानि शौट टर्म मैमूरी को सहायता मिलती है दोस्तों मल्टी विटामिन सप्लीमेंट्स अगर जोरत से अधिक खाए जाएं तो हमें कले में सूजन, बेट खराब होना, सांस लेने में तकलीव, चैरे पर सूजन, सिर्दर्द आदी हो सकते हैं इससे बचाव के लिए जरूरी है कि पहला, डॉक्टर के प्रामर्श अनुसार ही मल्टी विटामिन सप्लीमेंट्स लिए जाएं दूसरा, राकेटिक आहार से ही अधिक तर पोषक ठत्वों को ग्रहन करें तीसरा, नियमित एकसरसाइस को दिंचरिया में शामिल करें इस तरह से हम मल्टी विटामिन सप्लीमेंट्स का पूरा लाब ले सकते हैं